नमस्कार मैं मानसी गुलाटी भारत समचार के सभी दर्शकों का स्वागत करती हूँ आज हम माईग्रेन हेडिक के लिए सिंपल सा योग करेंगे हर इंसान माईग्रेन की समस्या से जूचता है तो इसका सिंपल सा उप्चार है योग तो चलिए शुरू करते हैं आखों को बंद कर लीजिए मन को शांत रखिए सांस लीजिए सांस चोड़िए आखों को शारन करेंगे इन्हेल ओम् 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 सबसे पहले मैं आपको सिंपल क्रिया करना बताऊंगी सिंपल क्रिया अपनी सांसों की गती को बढ़ाना इन्हालेशन एकसलेशन के साथ में तो शुरू करेंगे अपने हाथ को स्टमक पे रखिए आखों को बंद कर लीजिए इन्हाल इचल अज अजाँ इन्हाल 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 बंद चली आसके आखिए हमारा मन पूरी तरह शांत हो जाता है सिंपल क्रिया के साथ में कोई भी आसन कोई भी क्रिया आप तीम बार जरूर करें तभी आपको उसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा अब हम करेंगे पवन मुख आसन कर दो तरह प्राइब कर दो बालासन धीरे से एकसलेशन के साथ में नीचे जाएंगे कीप यो फोर हेट डाउन बालासन बालासन अब मैं आपको बहुत सिंबल सा परियास बताऊंगी जो बहुत इजी होता है आप लोग बहुत आराम से मेरे साथ कर सकते हैं सबसे पहले इसको हम बोलते हैं एक्यूप्रेशर पॉइंट पोस्ट इसको इस तरह से रखेंगे नमस्कार मुद्रा में अच्छे से इसको प्रेस करेंगे दीरे से अपनी पिंगर को मुव करेंगे दीरे से अपनी पिंगर को मुव करेंगे एक बार और करेंगे सबसे अच्छा आर्सन सबसे इजी एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है यह इससे आपका नर्विस सिस्टम स्टिमिलेट होता है होल्ड करेंगे तो कैसा लगा आपको यह बहुत ही जादा रिलाक्सेशन महसूस हो रहा है एक एक्यूप्रेशर पॉइंट आपको और बताऊंगी मैं आपकी रिंग पिंगर को रिंग पिंगर को इस तरह से प्रेस करेंगे टिप आप यूर रिंग पिंगर इसको अच्छे से दबाईए दूसरे हाथ में ओल्ड करिए आँखों को बंद करिए इससे हमारा ब्लड साकुलेशन बढ़ता है और इसका असर आप कुछ ही मिंटों में देखेंगे प्रेस करेंगे अब मैं आपको बहुत सिंपल सा एक मसाज करना बताऊंगी बिना ओयल के इस तरह से अपने हाथ को रखेंगे करेंगे बिना एक रखेंगे डिकवाथ को रास करेंगे पार रा आटे शाए कर दाए कर दाए एक बार और करेंगे एंटी क्लॉकवाइस सो आज का एक और पोज हम करेंगे इसको हम माइंड फुलनेस पोज बोलते हैं जिन लोगों को सोने की समस्या होती है जो लोग सही से नहीं सोते वो अच्छे से सो भी जाएंगे तो फोल करेंगे यहां पर अच्छे से इसको प्रेस कीजिए नीरे से अपनी पिंगर को स्वाइप करेंगे और रिलीज मैं आशा करती हूँ आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा होगा अपने विशार सुझाफ हमसे जरूर शेयर करें साथ में डाएट बहुत इंपॉर्टेंट होता है योग के साथ डाएट को भी पॉलो कीजिए पांच बजे के बाद ओईली पूद जंक फूद को पूरी तरह अवॉइड करिए पानी बहुत पीजिए हर आदे घंटे के बाद आदा गिलाज पानी पीजिए अपने आपको स्वस्त रखिए निरोग रखिए हम आपको फिर मिलेंगे धन्यवाद